आइए बात करते हैं सरदार Udhamsingh चित्रपट के टीजर ट्रेलर के लॉन्च के। हाय, मैं हूँ रविराज और आज हम बात करेंगे विकी कौशल जल्द ही भारत के स्वतंत्र सेनानी sardar udham singh पर बनी फिल्म को लेकर आने वाले हैं। इस फिल्म में sardar udham singh के मुख्य किरदार में विकी कौशल है और उन्होंने लंदन जाकर जालियांवाला बाग हत्याकांड का बदला लेने की कहानी दिखाई गई है। तो लेकिन आखिर sardar udham singh कौन थे और उन्होंने इस हत्याकांड का बदला क्यों लिया, हम बात करेंगे इसके बारे में। Udhamsingh भारत का वो शेर जिसकी सिक्स गोलियों ने लिया जालियांवाला बाग हत्याकांड। इसमें रॉलेट एक्ट को विरुद्ध दर्शाने वाले कांग्रेस के सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू को अंग्रेजों द्वारा अरेस्ट करने के बाद अमृतसर में हज़ारों की तादाद में लोग एक पार्क में जमा हुए थे। इन लोगों का मकसद शांति से प्रोसेस करना था। उनकी ये बात रास नहीं आई और उन्होंने उनके जनरल रेगिनाल्ड डायर ने अपनी फौज के साथ उन मासूम लोगों को मार गिराया। इस नरसंहार को जालियांवाला बाग हत्याकांड का नाम दिया गया। कौन थे ये Udhamsingh? चलो बचपन की याद ताज़ा करते हैं। sardar udham singh का जन्म 26 दिसंबर 1899 में पंजाब के संगरूर जिले के सुनाम गांव में हुआ था। उनके पिता का नाम सरदार तेहाल सिंह, जम्मू उपली गांव में वो चौकीदार थे। Udhamsingh का असली नाम शेर सिंह था। उनका एक भाई भी था, उनका नाम मुक्ता सिंह था। उम्र में sardar udham singh के माँ चल बसी और छः साल बाद उनके पिता भी दुनिया से अलविदा कह गए थे। उनके माँ बाप मरने के बाद वो और उनके भाई अमृतसर के सेंट्रल खालसा अनाथालय में भेज दिए गए थे। लोगों ने उन दोनों भाइयों का नाम बदल के शेर सिंह का बना दिया Udhamsingh और मुक्ता सिंह का बना दिया साधु सिंह। sardar udham singh ने क्रांतिकारी के साथ शामिल हुए और उन्होंने चंदा इकट्ठा करके देश के बाहर चले गए। Udhamsingh लंदन पहुंचने से पहले रेगिनाल्ड डायर की ब्रेन हेमरेज के चलते मौत हो गई थी। ऐसे में उन्होंने अपना पूरा ध्यान माइकल ओ डायर को मारने पे लगाया और ऐस, उसे पूरा किया भी। 13 मार्च 1940 को रॉयल सेंट्रल एशियन सोसाइटी की लंदन के कॉक्सटन हॉल में बैठक थी। वहाँ माइकल ओ डायर भी स्पीकर में से एक थे। अपने बंदूक को एक मोटी किताब में छुपा के रखा था। मौका लगने पर उन्होंने निशाना लगाया और दो गोलियां माइकल ओ डायर की छाती में दाग दी। ऐसे में जगह पे उनकी मौत हो गई। हालांकि वहाँ से भागने के कोशिश में Udhamsingh पकड़े गए। उसके बाद में उन पर मुकदमा चला और कोर्ट में उनकी पेशी भी हो गई। 4 जून 1940 को Udhamsingh को माइकल ओ डायर की हत्या का दोषी ठहराया गया। 31 जुलाई 1940 को उन्होंने पेंटन विलेज जेल में फांसी दी गई। भारत की आज़ादी की लड़ाई के इतिहास में अमर हो गए। उन्नीस सौ चौहत्तर को ब्रिटेन ने उनके अवशेष भारत को सौंप दिए थे।